हलो गाईज, वालकम टू पूरी पड़ाई, तो आज हम देखेंगे CSS Selectors, दे आर मेली त्री टैप अफ CSS Selectors, Element Selector, ID Selector and Class Selector, यह मारे पास तीन Selectors होते हैं, Element Selector होता है, ID Selector होता है और Class Selector होता है, इस वीडियो में हम Element Selector देखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम ID Selector और Class Selector देखेंगे, तो Element Selector क्या होते हैं, Element Selector, The Element Selector select the element based on the element name, तो Element Name के साबसे आप Selector को Change कर सकते हैं, जैसे एक्जाम्पल है छोटा साब के पास सामने, P टेक लगाया हुआ है, P एक Element है आपका, यह आप टेक भी कह सकते हैं, इस टेक को हमने Change करना है, Center करना है और Red करना है, तो किस तरह से करेंगे हम, मैं आपको बता देता हूँ, इसके लिए आपने Notepad पे जाएंगे, Notepad में आपको CSS बनानी होगी, किस तरह से, मैं आपको अलेड़ी बता चुका हूँ, कि Style लिखेंगे, Internal CSS की वीडियो में आपको यह चीज़ें मिल जाएंगे, Style, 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 यह Starting और Closing Tag इस Style, और इसके बाद हम H1 को Change करना चाहते हैं, इस H1 को Change करना चाहते हैं, तो किस तरह से करेंगे, H1, इसके बाद Opening and Closing Braces, Curly Braces, और Color हम Change करना चाहते हैं, कलर हमारा Red करना चाहते हैं, तो इस तरह हम इसे करेंगे, Save करेंगे, Change करने के बाद, यहाँ पर हमने Save करा ElementSelector.html से Save करेंगे, Save करने के बाद हमसे ElementSelector, इसे हम Open करेंगे, किसी ब्राउजर में Open कर सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो सामने आपका लिखा हूँ है, ElementSelector, वो की Red हो गया है, तो इस तरह से आप चीजों को Change कर सकते हैं, Element को Select करके, इस Element को अगर मैं आपका कर देता हूँ, P कर देता हूँ सिर्फ, तो आपका जो Paragraph है, वो Change हो जाएगा, नीचे आपका जो Paragraph है, वो Change हो जाएगा, इसे मैंने कर दिया है, Save यहाँ से, Save के बाद मैं, Browser कोलूँगा, और उसे Reload करूँगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि आपका जो Paragraph है, वो Change हो गया है, तो इस तरह से हम Element को Select करके, Different Element को Select करके, उसकी Properties Change कर सकते हैं, Color कर सकते हैं, Size कर सकते हैं, यह सारे Attributes में आपको आगे बताऊँगा, तो इस तरह से आप चीजों को Change कर सकते हैं, Element Selector Use करके, So I hope आपको Element Selector से उन में आया होगा, So thank you guys, Meet me on our next video, तब तक के लिए, Goodbye, Your feedback is valuable for all, So please comment, Like and share with your friends, Thank you,